हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल एक ऐसा स्टडी में। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुत ही बेहतरीन सा टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं और आपको ये वीडियो देख के बहुत ही मज़ा आएगा, क्योंकि ये आपका एग्जाम में आता ही आता है और आपको जो है ये बनाने में गारंटी है, आपको मिनटों लग जाता होगा, है कि नहीं। तो आज हम लोग इसी को पढ़ेंगे, बहुत ही आपको जो है बेहतरीन तरीके से आपको बताएंगे। बेसिक आपको हो सके इसका आता होगा, अगर नहीं आता है तो हम लोग जब क्वेश्चन इसका प्रैक्टिस करेंगे उस समय डिस्कशन कर लेंगे। आज हम लोग केवल ट्रिक सीखेंगे इसका, ठीक है। बेसिक आज इसको हम लोग नहीं देखेंगे और आप जानते होंगे बचपन से हम लोग इसको पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। तो देखिए आज जो है हम लोग ये पढ़ेंगे परफेक्ट स्क्वायर कौन होता है, कौन आपका जो है नॉन परफेक्ट है, कैसे हम लोग पहचानेंगे। जैसे आप देखते होंगे कि आपको बड़ा बड़ा चार संख्या दे देता है और आपसे पूछ लेता है कि बताइएगा कौन आपका परफेक्ट स्क्वायर होगा, कौन आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, है कि नहीं। इस प्रकार से आप प्रश्न जरूर देखे होंगे और आपका एग्जाम में आता ही आता है। चाहे आप एसएससी के एग्जाम के बारे में बात करें वहां भी आपका आता है, रेलवे में तो आपका पूछा ही पूछा जाता है, ठीक है। तो आज हम लोग इसी को पढ़ेंगे, है कि नहीं। देखिए आप क्वेश्चन आपको दिखा देते हैं, क्वेश्चन कैसे आपका आता है। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन पूछ लेगा। जैसे देखिए ये क्वेश्चन हम खुद से भी लिख के रखे हैं कि कौन सी संख्या आपका पूर्ण वर्ग है, कौन सी संख्या आपका यहाँ पूर्ण वर्ग है बताना है, है कि नहीं। अब सबसे पहले इसको हम बता दे रहे हैं, उसके बाद हम आपको क्वेश्चन दिखाएंगे कि पूर्ण वर्ग होता क्या है, पूर्ण वर्ग है क्या, है कि नहीं। उसी को जो है पूर्ण वर्ग को ही हम लोग इंग्लिश में कहते हैं परफेक्ट स्क्वायर। क्या कहते हैं उसको? परफेक्ट स्क्वायर कहते हैं। क्लियर है। अब ध्यान दीजिएगा, जैसे आप यहाँ देखिए, ये आपको जो दिखाई दे रहा है क्या है, सब परफेक्ट स्क्वायर है, क्योंकि किसी का स्क्वायर है, जिसी कारण से इसको हम लोग क्या कहते हैं, परफेक्ट स्क्वायर। अर्थात कोई भी संख्या का अगर कोई स्क्वायर है, जैसे आप देखेंगे तेईस का स्क्वायर क्या है, पाँच सौ उनतीस, तो बोलेंगे पाँच सौ उनतीस मेरा परफेक्ट स्क्वायर है, है कि नहीं। अर्थात ये सभी जो आपको दिखाई दे रहा है क्या है, सब आपका परफेक्ट स्क्वायर है। अब चलते हैं आगे, देखिए आपको जो क्वेश्चन आता है इस प्रकार से आता है, आपको बड़ा बड़ा संख्या देगा, उतना छोटा छोटा संख्या नहीं देगा कि तेईस का स्क्वायर दे दिया आपको जो है, बताइए पाँच सौ उनतीस परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं। नहीं, उस तरह से नहीं देगा, आपको बड़ा बड़ा संख्या देगा, जैसे इस प्रकार से दे देगा, है कि नहीं। और आपसे पूछ लेगा कि बताइए कि कौन सा आपका पूर्ण वर्ग है, कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है, तो कैसे हम लोग पहचानेंगे इसको। मुश्किल से मुश्किल जो है हम लोग पाँच सेकंड लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। पाँच सेकंड में जो है हम लोग बता लेंगे कि कौन परफेक्ट स्क्वायर है, कौन परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। भाग विधि से आपको कभी भी बनाना नहीं है। जैसे आप देखिए ये भी आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्ग नहीं है। क्या बोला है, पूर्ण वर्ग नहीं है, तो देखिए कौन नहीं है, एक सेकंड में इसको हम लोग बता देंगे। चलिए इसी तरह से जो है आपका ये भी प्रश्न है। तो तमाम प्रश्न आपसे पूछा गया है, सब रेलवे में ही पूछा है, 2018 में आपका आया है। फिर देखिए आगे, ये भी 18 में आया है, ये भी 18 में आया है, ये भी आपका 18 में ही पूछा, 19 में ये आपका आया है। तो देखिए 2013 में आया है। फिर आपको इस प्रकार से भी पूछ लेगा कि बताइएगा, कोई भी संख्या दे देगा। जैसे आप देखेंगे यहाँ आपका एक संख्या दिया है बाईस सौ तीन, और आपसे पूछ लिया कि बताइएगा इसमें क्या जोड़ दें कि आपका ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा। फिर उसी तरह से पूछ देगा कि क्या घटा दें कि ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो बहुत टाइप का प्रश्न आता है और आपको जो है ये बनाने में टाइम तो लगता होगा, गारंटी है टाइम लगता है, सभी को लगता है। तो लेकिन आज हम जो आपको ट्रिक बता रहे हैं उस ट्रिक का अगर आप यूज करेंगे तो एग्जाम में आप पाँच सेकंड में ही सॉल्व कर लेंगे। क्लियर है? तो ध्यान दीजिएगा, जैसे कि हम लोग लगभग दस क्वेश्चन आज करेंगे, ठीक है। तो चलिए तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ध्यान से आप केवल सुनिएगा क्या हम बता रहे हैं, उसको एक एक बात को आप ध्यान से केवल सुनिएगा। उसके बाद देखिएगा पंद्रह से बीस मिनट के अंदर जो है आप खुद से जो है क्वेश्चन को कुछ ही सेकंडों में सॉल्व कर लेंगे, ज़्यादा वीडियो आपका लंबा नहीं होगा, ठीक है। चलिएगा, देखिए सबसे पहले आपको पता चल गया कि आपका जो है पूर्ण वर्ग क्या होता है, परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है। अब देखिएगा, कोई भी संख्या अगर परफेक्ट स्क्वायर है, अर्थात कोई भी संख्या अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो उसके लास्ट डिजिट कभी भी दो नहीं हो सकता, तीन नहीं हो सकता, फिर आपका जो है सात नहीं हो सकता और आठ नहीं हो सकता। ये ध्यान रखिएगा। क्या तीन बात आपको बताएंगे, तीनों को आपको जो है अभी याद कर लेना है। क्या बताएं कि अगर कोई संख्या परफेक्ट स्क्वायर है, अगर कोई संख्या पूर्ण वर्ग है तो उसके लास्ट डिजिट जो होगा वो कभी भी दो, तीन, सात, आठ नहीं आएगा। क्या बोले कि लास्ट डिजिट आपका जो है क्या नहीं हो सकता, दो नहीं हो सकता, तीन नहीं हो सकता और आपका सात और आठ नहीं हो सकता। ये क्या है, लास्ट डिजिट में नहीं हो सकता। अगर लास्ट डिजिट में अगर आप चारों अंक में कोई भी अंक अगर आपको दिख गया तो समझ जाइएगा कि ये तो आपका आंसर नहीं होगा। क्लियर है? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। क्लियर है? जैसे आप देखिए नहीं हो सकता, जैसे आप पीछे देखिए क्या किसी के लास्ट में है क्या, देखिए ये सभी क्या है, सभी तो आपके परफेक्ट स्क्वायर है। तो क्या कहीं आपको दो, तीन, सात, आठ दिखाई दे रहा है? ये एक दिखाई दे रहा है, चार है, नौ है, छह है, चार है, छह, नौ, चार, कहीं दिखाई दे रहा है? देखिए कहीं भी आपको नहीं दिखाई देगा। समझ गए? अर्थात परफेक्ट स्क्वायर के लास्ट में ये चार अंक जो आपको बताएं वो कभी नहीं हो सकता। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। सेकंड, ये आप जानते होंगे, अधिकांश लोग को ये पता होता है। क्लियर है? सेकंड बात आपको ये ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है कि देखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जो है अभी याद करिए। क्या बोलें कि संख्या एक से लेकर के चौबीस तक, क्या बोलें कि संख्या एक से लेकर के चौबीस तक के स्क्वायर के लास्ट डिजिट, के स्क्वायर के लास्ट के टू डिजिट, लास्ट के टू डिजिट। देखिए ये क्या लिखे हैं, इसको अभी आप मत उतारिए, पहले आप समझ लीजिए। क्या बोलें कि कोई भी संख्या अगर परफेक्ट स्क्वायर है, कोई भी संख्या अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो उसके लास्ट के टू डिजिट जो होंगे ना, वो यही जो है एक से चौबीस के स्क्वायर के लास्ट के टू डिजिट में जो आपका आ रहा है वही होना चाहिए। इसके अलावा अगर कुछ और हो रहा है तो कभी भी वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। क्या बोले, समझ पाए कि नहीं? अर्थात कहने का अर्थ ये हुआ कि जैसे आप यहाँ देखिए, ये जो आपको लिखे हैं, अर्थात इसके जो लास्ट के टू डिजिट होंगे, ये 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 जो होंगे, उस संख्या एक से लेकर के चौबीस के स्क्वायर के लास्ट टू डिजिट में जो आया है वही होना चाहिए। जैसे आप देखिए, आप देखिए कहने का अर्थ क्या है कि इसके लास्ट टू डिजिट क्या है, तो जीरो वन है, इसके जीरो फोर है, इसको जीरो जीरो आपका नाइन है, वन सिक्स है, इसका कितना है ट्वेंटी फाइव है, इसका कितना है थर्टी सिक्स है, फोर्टी नाइन है, सिक्सटी फोर। लेकिन कहाँ तक आपको देखना है, केवल चौबीस तक। चौबीस के बाद फिर से आपका रिपीट करने लगता है। चौबीस के बाद क्या होता है कि आपका रिपीट करने लगता है। जैसे आप देखिए पच्चीस, पच्चीस के लास्ट टू डिजिट देखिए कितना ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव और कहीं आया है तो देखिए पाँच के स्क्वायर में आया है। फिर सेवेंटी सिक्स कहाँ आया है, यहाँ आया है। ट्वेंटी नाइन कहाँ आया है, आपका तेईस में आया है। फिर देखिए एट्टी फोर कहाँ आया है, आपका यहाँ आया है। अर्थात कुछ भी लिख लीजिए, चौबीस आया है तो आया अठारह के स्क्वायर में आता है आपका तीन सौ चौबीस, अर्थात यहाँ भी आपका चौबीस है। समझ पा रहे हैं? अर्थात कोई भी संख्या अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो उसके लास्ट के टू डिजिट जो होंगे वो आपके यही एक से लेकर के चौबीस के स्क्वायर के लास्ट के टू डिजिट में जो आपका आ रहा है वही होना चाहिए। इसके अलावा कुछ और नहीं हो सकता। अगर है तो आपका कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। समझ पा रहे हैं? <coughs> सॉरी, तो दो बात अभी आपको बताएँ, तीसरा बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तीसरा बात आपको क्या ध्यान रखना है, थर्ड पॉइंट आपको क्या ध्यान रखना है कि देखिए दो से चलिए आपका जो है लगभग लगभग जो है आपका दो तीन ऑप्शन कट जाएगा, और जो ऑप्शन अगर बच जाए तो ये जो है पूरा खत्म कर देगा। क्या थर्ड बात क्या बताना चाह रहे हैं कि अगर कोई संख्या परफेक्ट स्क्वायर है, अगर कोई संख्या परफेक्ट स्क्वायर है तो उसको अगर हम लोग नौ से भाग करेंगे ना तो उसका शेषफल जो बचेगा वो जीरो, एक, चार और सात, यही चार में से कोई एक बचेगा। अगर इसके अलावा कुछ और बच रहा है तो कभी भी वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। लिखिए इसको, क्या बोले कि अगर कोई संख्या परफेक्ट स्क्वायर है तो उसको अगर हम लोग नौ से भाग करते हैं, और नौ से भाग करना बहुत आसान होता है, है कि नहीं? आप जानते होंगे इसका तरीका क्या करते हैं, सभी का सम करके नौ से भाग करते हैं। तो देखिए अगर हम नौ से भाग करते हैं तो शेषफल कितना आना चाहिए, तो शेषफल कितना आना चाहिए, तो आप बताएंगे zero one zero one four और सेवन। अगर इसके अलावा कुछ और बच रहा है तो समझ जाइएगा कि जो संख्या है वो आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, अर्थात इसके अलावा और कुछ नहीं आना चाहिए। देखिए ध्यान से, अभी आपको जो है तीन पॉइंट बताएँ, तीनों पॉइंट को आपको कंठस्थ याद रख लेना है अभी के अभी। फ़र्स्ट बात यह है कि कोई भी परफेक्ट स्क्वायर के लास्ट डिजिट में ये दो, तीन, सात, आठ नहीं दिखेगा। अगर दिखेगा तो वो कभी नहीं होगा परफेक्ट स्क्वायर। सेकंड बात ये बोलें कि अगर कोई भी परफेक्ट स्क्वायर है तो उसके लास्ट के जो दो डिजिट होंगे वो एक से चौबीस के स्क्वायर के लास्ट के टू डिजिट में जो आपका आया है वही हो सकता है। उसके अलावा अगर कुछ और है तो वो भी नहीं हो सकता। ठीक है? थर्ड बात क्या बताएँ कि अगर कोई परफेक्ट स्क्वायर है, कोई भी संख्या अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो उसको भाग करेंगे तो उसका शेषफल जो आएगा वो ज़ीरो एक चार सात के अलावा और कुछ भी नहीं आ सकता। क्लियर है? जैसे आप भाग वाला आपको एक बार दे के आपको दिखा दे रहे हैं कि ज़ीरो एक चार सात आता है कि नहीं। आप देखिए कहीं भाग करिए, ये सभी क्या है आपके? परफेक्ट स्क्वायर है। तो आप भाग करिए, सपोज़ that हम यहाँ भाग करते हैं तो भाग करेंगे तो नौ से भाग करिए, नौ से भाग करेंगे कितना शेषफल बच गया? कितना शेषफल बच गया? आप जानते हैं कि नौ तो कट ही जाएगा, यही नहीं करते हैं, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह को नौ से भाग करेंगे कितना बचेगा? सात। या तो नौ जब दिख जाए उसको काट दीजिए, है कि नहीं? यहाँ भी नौ दिख रहा है, ये तो भाग लगेगा, बचेगा कितना? छः और एक सात, अर्थात यहाँ भी सात शेषफल आया। यहाँ कितना आया? चार चार आठ है एक नौ, नौ से भाग करेंगे ज़ीरो शेषफल आया। यहाँ शेषफल कितना आ जाएगा? चार आ जाएगा। कहीं भी देख लीजिए, यहाँ चेक करिए, सात और पाँच होता है बारह, बारह छः कितना होता है? बारह छः होता है अठारह, अर्थात ज़ीरो शेषफल आया। यहाँ देखिए ज़ीरो शेषफल आया, यहाँ कितना आ जाएगा? आठ चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह को अगर नौ से भाग करेंगे सात शेषफल आया। तो आपका यही शेषफल आएगा, ज़ीरो एक चार सात। इसके अलावा आप कोई भी शेषफल नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये तीन बात जो बताएँ, तीनों बात जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और आपको यही तीनों ट्रिक जो है आपको क्वेश्चन कुछ ही सेकंडों में जो आपको बना के दे देगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं धीरे धीरे क्वेश्चन पे, और क्वेश्चन पे इसको हम लोग तीनों को अप्लाई करके देखते हैं और देखते हैं कितना देर में जो है आंसर आपका निकल के आ पाता है। एक बात और आपको बताना है, क्या बताना है कि ये कभी भी रिवर्स सही नहीं हो सकता। क्या बोले, रिवर्स कहने का अर्थ ये हुआ कि अगर आप कोई भी संख्या को भाग दिए और आपका जीरो एक चार सात आ गया तो इसका मतलब जरूरी नहीं कि वो आपका परफेक्ट स्क्वायर होगा, ये ध्यान जरूर रखिएगा। उसी प्रकार से क्या बोलें कि अगर किसी कोई भी आपको संख्या दे दिया और आप भाग पहले दिए और भाग देने से आपका जो है सपोज दैट शेषफल आ गया चार, तो आप बोलेंगे कि नहीं ये हो जाएगा, हो जाएगा नहीं, हो सकता है, ये हम लोग बोलेंगे, हो जाएगा ये गारंटी नहीं है, समझ पा रहे हैं? अर्थात ये ऑप्शन काटने के लिए ट्रिक है। और बहुत देखिए ये जो ट्रिक तीनों बताएँ, गारंटी है तीन ऑप्शन काटेगा ही काटेगा, तीन ऑप्शन आपको काट के दे देगा, ये गारंटी है। फिर उसी प्रकार से ये भी आप ध्यान रखिएगा कि अगर लास्ट में अगर सपोज दैट आप देखिएगा इधर कुछ है eight nine four six two five, तो ट्वेंटी फाइव अगर यहाँ दिखाई दे रहा है तो आप बोलेंगे नहीं ये हो जाएगा। देखिए ये हो सकता है, ये हम बोलेंगे कि ट्वेंटी फाइव आया है तो पाँच के स्क्वायर में भी आता है पच्चीस, पंद्रह में भी आता है पच्चीस, तो आप बोलेंगे ये हो सकता है, लेकिन ये गारंटी नहीं कहेंगे हंड्रेड परसेंट, ये नहीं बोलते कि नहीं होगा, ये एकदम परफेक्ट स्क्वायर, ये नहीं बोलेंगे। अर्थात रिवर्स कभी भी ट्रू नहीं होता है, ये केवल ऑप्शन काटने के लिए है। और देखिएगा ये बहुत ही कारगर तरीका है, ये नहीं कि आपको जो है केवल वैसे, वैसे ही बताया जा रहा है, बहुत ही बेहतरीन आपका जो है कॉन्सेप्ट है। चलिए हम लोग क्वेश्चन पे अप्लाई करते हैं और देखते हैं। जैसे आप यहाँ देखिए, सबसे पहले आप देखेंगे क्या पूछा है, कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है, कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है। देखिए कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है, आपको तीन नियम बताएँ कि कभी भी लास्ट में दो तीन सात आठ नहीं हो सकता। क्या दो तीन सात आठ कोई ऑप्शन में दिखाई दे रहा है? तो आप देख रहे हैं तीन दिखाई दे, अर्थात ये तो कभी नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, ये तो हंड्रेड परसेंट सत्य है। क्लियर है, हंड्रेड परसेंट सत्य है कि ये हो ही नहीं सकता क्योंकि तीन आ चुका है। फिर क्या बोले, अब चेक करिए इसमें, आपको देखना अब क्या है कि लास्ट के टू डिजिट चेक करना है। लास्ट के टू डिजिट देखिए क्या है, पचासी है, यहाँ क्या है चौबीस है, यहाँ क्या है ग्यारह है। तो आप बताइए कि कौन हो जाएगा। तो आप देखिए पचासी कहीं आ रहा है क्या, पीछे आप देखिए पचासी कहीं आया है, पचासी देखिए चौबीस के अंदर, अर्थात चौबीस के अंदर कहीं जो आपका पचासी आया है, तो आप देखेंगे पचासी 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 चौरासी तो आया है, पचासी कहीं देखिए है नहीं है। क्या बोल रहे हैं कि एक से चौबीस के स्क्वायर के लास्ट के टू डिजिट में कहीं चौरासी सॉरी पचासी आया है, पचासी नहीं आया, इसका मतलब ये कभी भी आपका जो है पूर्ण वर्ग नहीं होगा, कभी भी ये आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता, कट गया। उसी प्रकार से क्या आपका ग्यारह आता है, एक सौ इक्कीस आता है, अर्थात इक्कीस आता है ना कि ग्यारह आता है, और ग्यारह भी कहीं नहीं आता, ये भी कट गया। तो आपका ये बचा, अर्थात जब तीन ऑप्शन कट गया तो हंड्रेड परसेंट आप बोलेंगे यही आंसर होगा। समझ गया? जब तीन ऑप्शन कट गया तो एक तो आपका गारंटी है सही होगा, तो कौन सही होगा, यही होगा। क्यों? क्योंकि चौबीस आपका आता है, कहाँ आता है, कहाँ आता है, तो बताएँगे अठारह के स्क्वायर में होता है, अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस, अर्थात चौबीस तो आया कि लास्ट में कि नहीं, तो आपका जो है यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब और क्वेश्चन करते हैं जो आपका पेपर में आया है। देखिएगा इस क्वेश्चन को, क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्ग नहीं है, निम्नलिखित में कौन सा पूर्ण वर्ग नहीं है, चेक करिए। अब देखिए क्या नहीं है, ध्यान दीजिएगा नहीं है, इसका मतलब जो है नहीं है, तो देखिए 25 आता है, बिल्कुल आता है, ये तो हो सकता है, ये भी इकतालीस आता है, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, जीरो एक तो आता है, एक का ही आता है। अब देखिए क्या 50 कहीं आता है क्या, बताइए, एक से लेकर के 24 तक कहीं आपको 50 दिखाई दिया? नहीं दिखाई देगा। कहने का अर्थ ये हुआ ये तीनों हो सकता था, ये कभी नहीं होगा, ये 100 परसेंट के साथ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक से 24 के बीच में कभी भी लास्ट में 50 नहीं आता। क्या एक से 24 के संख्या का स्क्वायर कर रहे हैं तो उसके लास्ट में क्या 24 50 आया है क्या कहीं? कहीं नहीं आया है। देखिए कहीं आया है क्या? कहीं नहीं आया, अर्थात ये तो नहीं हो सकता। देखिए 24 के अंदर देखिए कहीं 50 आया, चौवालीस इक्कीस डबल जीरो छियानवे पच्चीस छप्पन, कहीं नहीं आया।
तो आपका जो है ये नहीं हो सकता। समझ गए? अब देखिए ये आपका जो है, अर्थात ये हो सकता था, ये हो सकता था, ये हो सकता था, लेकिन ये नहीं हो सकता। और वही पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्ग नहीं है, तो ये तो नहीं होगा, गारंटी है। ये आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको बनाना है। जैसे और देखिए, चलिएगा इस क्वेश्चन में क्या बोला, इसमें थोड़ा सा और आपसे कुछ और एक्स्ट्रा नॉलेज आपको होना चाहिए, और आपको पढ़ाए भी हैं कि परिमेय अपरिमेय क्या होता है। क्या बोला है कि निम्नलिखित में से किस संख्या का वर्गमूल परिमेय है। वर्गमूल आप जानते हैं, परिमेय अपरिमेय भी आप जानते हैं। जैसे थोड़ा एक मिनट हम लोग डिस्कशन कर लें। परिमेय संख्या किसे कहते हैं? जिसको हम लोग पी बाय क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जिसको हम लोग पी बाय क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहां आपका क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, यही पता है। कहने का अर्थ ये हुआ कि जैसे अगर आपसे पूछें दो परिमेय है, बोलेंगे हाँ परिमेय, क्योंकि पी बाय क्यू के रूप में लिख सकते हैं, नीचे वन है, फिर three minus three four minus six, इस तरह से बताए थे कि ये सभी क्या है, परिमेय है। और अपरिमेय क्या है, जिसको पी बाय क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। कहने का अर्थ ये हुआ कि रूट टू को ये क्या है, अपरिमेय है। रूट फाइव अर्थात रूट के अंदर जितना भी रह जाए सब आपका क्या होता है, अपरिमेय होता है। और फिर इसमें अंदर मत घुस जाइएगा कि नो, रूट नौ क्या है, रूट सोलह क्या है, तो वो परिमेय है, पता है हमको और पढ़ाए भी हैं। तो आपको जो है ये देखना है, जैसे आप देखेंगे कुछ लोग बोलेंगे रूट सिक्स रूट नाइन क्या है, तो ये परिमेय है। क्यों परिमेय है? क्योंकि इसको अगर आप रूट हटा सकते हैं थ्री आ जाएगा, तो ये परिमेय। कहने का अर्थ ये हुआ कि जिसको हम लोग जो है रूट नहीं हटा सकते। क्या आप रूट टू को आप एग्जैक्ट वैल्यू बता पाएंगे? नहीं, अर्थात ये तो चलते रहेगा, इसका मान जो है मोबाइल में भी नहीं बता पाएगा एग्जैक्ट क्या होगा। उसी तरह से रूट फाइव है, रूट अर्थात रूट के अंदर अगर कोई संख्या है तो आप समझ जाएंगे कि ये जो है आपका क्या होगा, रूट अगर नहीं हटे तो आप समझ जाएंगे ये आपका अपरिमेय ही होगा, है कि नहीं। तो चलिए अब यहाँ आपको वही लॉजिक लगाना है। हाँ, और एक चीज आप बताइए, अगर कोई भी संख्या, अगर कोई भी संख्या परफेक्ट स्क्वायर है, कोई भी संख्या परफेक्ट स्क्वायर है, इसका मतलब उसका तो वर्गमूल निकल ही जाएगा। जैसे आप देखेंगे एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, ग्यारह का स्क्वायर है, तो परफेक्ट स्क्वायर हुआ कि नहीं? तो क्या इसका ये परिमेय है कि अपरिमेय, बताइए। अगर यही बोल दें ये परिमेय है कि नहीं, क्योंकि एक सौ इक्कीस आपका परफेक्ट स्क्वायर है तो इसीलिए इसका वर्गमूल हम निकाल सकते हैं, और वर्गमूल निकालेंगे तो इसका आ जाएगा ग्यारह। उसी प्रकार से अगर पूछें आपको 289, तो बताएंगे 289 आपका क्या है, 289 आपका परफेक्ट स्क्वायर है, 17 का है, तो इसका मतलब इसका वर्गमूल निकल सकता है, तो इसका वर्गमूल निकल जाएगा कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा। कहने का अर्थ ये हुआ, पहले आप एक बार समझिए कि अगर जो संख्या परफेक्ट स्क्वायर है उसका वर्गमूल हम लोग निकाल लेंगे, और जिसका वर्गमूल निकाल लेंगे वो आपका क्या होगा, परिमेय होगा। जिसका वर्गमूल नहीं निकल पाएगा, जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, वो आपका अपरिमेय होगा। सिंपल है, बहुत आसान है और कुछ कठिन है नहीं। बच्चे से हम लोग पढ़ते आए हैं परिमेय क्या है, अपरिमेय क्या है, वर्गमूल हम लोग किसका निकाल सकते हैं, तो जो आपका परफेक्ट स्क्वायर होगा उसी का हम लोग वर्गमूल निकाल सकते हैं। अब आपको यही चेक करना है यहाँ यही आपको चेक करना है कि कौन PERFECT SQUARE है। जो PERFECT SQUARE होगा उसका हम लोग वर्गमूल निकाल लेंगे और वो आपका परिमेय भी हो जाएगा, है कि नहीं। तो देखिए किसका आप जो है कौन PERFECT SQUARE है ये चेक करिए। तो आप देखिए PERFECT SQUARE चेक करेंगे अब हम लोग। अब देखिए सबसे पहले आपको यहाँ दिखाई दे दिया टू, यहाँ दिखाई दे दिया आपको थ्री। तो आपको पता है कि टू और थ्री है तो ये आपका कभी भी PERFECT SQUARE नहीं होगा और ये और ये ऑप्शन दोनों कट गया, ठीक है। फिर दूसरा लॉजिक लगाएँगे हम लोग अड़तालीस। बताइए अड़तालीस एक से चौबीस के अंदर जो है अड़तालीस कहीं आता है क्या? नहीं आता है, ये भी कट गया। बचा कौन? ये यही आपका हो जाएगा। अर्थात इसका जो है ये PERFECT SQUARE है और इसके कारण से इसका वर्गमूल निकाल सकते हैं और वर्गमूल जो भी निकलेगा, जो भी सपोज निकले चौबीस दो दो पाँच का जो भी वर्गमूल निकलेगा, कोई आपका जो इस संख्या में ही निकलेगा। मान के चलते सपोज दैट पंद्रह निकल गया, पंद्रह तो नहीं निकलेगा, बहुत बड़ा संख्या है, लेकिन मान लेते हैं कि पंद्रह निकल गया तो ये आपका क्या हो जाएगा, परिमेय हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? तो आपको केवल ये देखना है कि इसमें कौन PERFECT SQUARE है, कौन PERFECT SQUARE संख्या नहीं है। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये आपका जो है PERFECT SQUARE नहीं था क्योंकि दो और तीन से हम लोग काट दिए, और ये भी नहीं था क्योंकि लास्ट का टू डिजिट अगर देखते हैं फोर्टी एट जो है एक से चौबीस के अंतर्गत नहीं आता है, ये भी कट गया, बचा आपका एक ऑप्शन जो आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है? चलिएगा आगे। अगर आपको समझ में आ रहा होगा तो बहुत मजा आ रहा होगा, एक गारंटी है। अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप एक बार जरूर फिर से दोबारा देखिएगा, और अभी क्वेश्चन करेंगे लास्ट तक तो गारंटी समझ में आएगा। देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से किस संख्या का वर्गमूल अपरिमेय, इस बार पूछा अपरिमेय है, ध्यान दीजिएगा अपरिमेय है, परिमेय नहीं पूछा है। कहने का अर्थ यह हुआ कि इसमें से जो है तीन तो आपका जो है NON PERFECT SQUARE संख्या होगा, सॉरी हाँ तीन जो होगा आपका PERFECT SQUARE नहीं होगा और एक आपका PERFECT SQUARE होगा। PERFECT SQUARE अर्थात पूर्ण वर्ग हिंदी में बोलते हैं, इसमें थोड़ा ज़्यादा एनर्जी लगता है पूर्ण वर्ग बोलने में, इसीलिए हम PERFECT SQUARE बोल रहे हैं। अब देखिएगा अपरिमेय है, इसका मतलब जो है तीन तो आपका जो है नहीं होना चाहिए, एक होना चाहिए। अब देखिए चौरासी चेक करिए, चौरासी, फिर आप चेक करेंगे पैंसठ, फिर चेक करेंगे छत्तीस। अब बताइए पैंसठ किसी का लास्ट में आता है? एक से चौबीस के अंदर देखिए, एक से चौबीस के अंदर देखिए आता है, आता है, आप बताएँगे नहीं आता है। चौंसठ नहीं आता तो ये कट गया। छत्तीस आता आता है, छः का स्क्वायर छत्तीस, पच्चीस आता है बिल्कुल आता है, चौरासी आता है तो आप बताएँगे हाँ ये भी आता है, चौरासी आता है कि नहीं? सात, सॉरी चौरासी आपका किसमें आता है? बाईस के स्क्वायर में आता है, चार सौ चौरासी होता है, अर्थात चौरासी आया। अब आपको दूसरा लॉजिक लगाना है। दूसरा लॉजिक क्या आपको बताया था? एक तो आप ऑप्शन काट लिए, एक तो ऑप्शन आप काट लिए, अब और काटिए नौ से भाग करके। अगर नौ से आप भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा देखिए, आठ चार बारह, बारह और छः, बारह छः कितना होता है अठारह, बारह छः कितना हो गया आपका अठारह। तो अठारह जैसे चलिए ठीक है, अठारह ही हो जाएगा ना। अपरिमेय तो कट तो गया, देखिए सॉरी सॉरी हम कहीं और चल गए थे। अपरिमेय पूछा है, परिमेय नहीं, तो ये सभी तो छत्तीस है, ये आपका चौरासी है, ये आपका पच्चीस है। कहने का अर्थ ये हुआ कि ये सभी संख्या आपका क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, PERFECT SQUARE हो जाएगा। लेकिन ये कभी PERFECT SQUARE हो सकता है? आप बताएंगे नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि पैंसठ लास्ट में आया। जब पैंसठ लास्ट में आया इसका मतलब ये इसका हम लोग जो है वर्गमूल नहीं निकाल सकते, और वर्गमूल नहीं निकाल सकते इसका मतलब वो रूट के अंदर ही हो जाएगा, और रूट के अंदर हो गया तो आपका परिमेय हो गया। तो यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। समझ पाए कि नहीं बताइएगा, क्योंकि अपरिमेय हम, अपरिमेय जो है भूल गए थे। तो आपको देख रहे हैं कि इसका जो है कभी भी हम लोग वर्गमूल नहीं निकाल सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? क्योंकि ये आपका PERFECT SQUARE नहीं है। तो इसका आप वर्गमूल निकाल के दिखाइए, नहीं निकाल पाएंगे, तो इसीलिए यही क्या हो जाएगा आपका अपरिमेय हो जाएगा। इसमें ये हम लोग निकाल सकते हैं क्योंकि छत्तीस चौरासी पच्चीस आया, निकाल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखिए क्या क्वेश्चन है आज थोड़ा देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संख्या का वर्गमूल अपरिमेय। इस बार भी आपको पूछा है अपरिमेय, अर्थात तीन तो आपका जो होगा, तीन जो होगा वो आपका PERFECT SQUARE होगा। शायद पीछे वाला भी क्वेश्चन में थोड़ा हम गलत बोल दिए थे, ठीक है। तीन जो ऑप्शन होगा वो आपका PERFECT SQUARE होगा, एक आपका PERFECT SQUARE नहीं होगा, वही आपको ढूंढना है कौन नहीं है। तो आप यहां देखेंगे इकतालीस, बताइए इकतालीस आता है, इक्कीस के स्क्वायर में आता है, इक्कीस ग्यारह के स्क्वायर में आता है, चार दो के स्क्वायर में आता है, छिहत्तर, आप बताएंगे छिहत्तर भी तो आता है चौबीस के स्क्वायर में। अब चेक करेंगे हम लोग, दूसरा लॉजिक लगाएंगे। दूसरा लॉजिक क्या है, नौ से भाग करने वाला, नौ से भाग करने वाला। अब नौ से भाग करिए और देखिए शेषफल, अगर नौ से इसको भाग करते छः चार दस और पाँच, छः चार, छः चार दस और पाँच कितना होगा पंद्रह, नौ से भाग करेंगे तो इसका शेषफल कितना आ गया, छः आ गया, है कि नहीं। देखिए छः चार दस, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह को अगर आप नौ से भाग करेंगे छः आ गया। क्या छः आना चाहिए? चार सात जीरो एक आना चाहिए। जैसे आप इसमें चेक करिए, नौ तो कट जाएगा, सात दो नौ कट जाएगा, एक आया, इसका शेषफल एक आया, इसका शेषफल कितना आया, एक आया। इसका शेषफल देखिए नौ कट जाएगा, छः चार दस, इसका भी शेषफल एक आया। आप देखिए सात पाँच बारह, बारह और सात उन्नीस, उन्नीस और छः पच्चीस आया, नौ दिन अठारह, इसका कितना आया, सात आया। तो कहने का अर्थ ये हुआ कभी भी छः नहीं आ सकता। आ सकता क्या? अगर कोई भी संख्या PERFECT SQUARE है तो उसका शेषफल कभी भी छः नहीं आ सकता। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, इसका वर्गमूल हम लोग नहीं निकाल पाएंगे और यही आपका क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, समझ पा रहे हैं कि नहीं? अपरिमेय परिमेय सब पहले पढ़ा चुके हैं, जाके देखिए, ठीक है। अब इसमें देखिएगा ये क्वेश्चन अब जोड़ने घटाने वाला है, जोड़ने घटाने वाला है, इसको ध्यान से देखिएगा।
क्या बोला है कि चालीस सौ बयालीस में कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ी जाए जिससे यह पूर्ण वर्ग बन जाए? क्या जोड़ दें कि वो पूर्ण वर्ग आपका बन जाएगा? ठीक है, देखिए हम समझा रहे हैं इसीलिए हो सके ज़्यादा टाइम लग जाता होगा, लेकिन अगर आप सीख जाएँगे और क्वेश्चन में आप अप्लाई करेंगे तो आप देखिएगा कितना आपको जल्दी आंसर दे देगा। देखिए क्या बोला है, चालीस बयालीस में हम लोग क्या जोड़ दें कि आपका वो जो है पूर्ण वर्ग बन जाए, परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। देखिए चार लिख लेते हैं ताकि बयालीस चालीस बयालीस चालीस बयालीस समझाने के लिए। बाकी बात आपको कभी भी इस तरह से जोड़ना नहीं है, डायरेक्ट जोड़ लेना है वहीं से। देखिए क्या है इकतालीस, अगर आप इकतालीस देखेंगे तो कितना हो जाएगा ये चालीस बेरासी। इसमें आप क्या जोड़िए, सेकेंड ऑप्शन जोड़ लीजिए इसमें चौवन, तो ये क्या बन जाएगा, तो आप बताएँगे चार दो छः नौ जीरो चार बन जाएगा। इसमें थर्ड ऑप्शन जोड़ लीजिए चौंसठ, तो ये क्या बन जाएगा छः जीरो एक चार, यही बन जाएगा। फिर आप इसमें इसको जोड़ लीजिए, इस तरह से कभी जोड़ना नहीं आपको एग्जाम में, जीरो पाँच चार नौ एक दस बच गया एक इकतालीस सौ। अब ध्यान दीजिएगा, अब देखिए इसको ऑप्शन यही होगा, अर्थात ये आपको देखना है कि कौन आपका परफेक्ट स्क्वायर है कौन नहीं है। क्या बेरासी कहीं हो सकता है? बताइए, 124 के अंदर बेरासी कभी आता है किसी के लास्ट में? नहीं आता है, कट गया ये ऑप्शन। क्या छः आता है? जीरो छः नहीं आता, जीरो नौ आता है, ये भी कट गया। डबल जीरो आता है, नाइन्टी सिक्स आता है। फिर दूसरा हम लोग लगाएंगे नौ के नौ से भाग करने वाला लॉजिक। नौ से भाग करेंगे अगर चार एक कितना हो गया पाँच, नौ से भाग करेंगे नौ से छोटा है तो पाँच ही शेषफल बचेगा। इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता, पाँच शेषफल नहीं बचना चाहिए। इसमें देखेंगे छः चार दस, नौ तो कट गया, एक शेषफल बचा और छियानवे भी है। इसका मतलब जब तीन कट गया तो इसको चेक करने की क्या जरूरत है, यही होगा। और ये किसका है, सेकंड ऑप्शन का है। सेकंड ऑप्शन कौन है आपका, ऑप्शन बी है, चौवन है। क्लियर है, कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी फोर जो हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, चलते हैं आगे। तो इस प्रकार से आपको चेक करना था। देखिए एग्जाम में जब आप बनाएंगे तो इतना लिखना नहीं है, डायरेक्ट आपको बनाना था। कैसे, पहले इकाई यूनिट जोड़ लीजिए ना, दो और एक तीन, तीन हो रहा है, सॉरी यहाँ तीन होगा। देखिए क्या है, दो और एक तीन, तीन हो रहा है तो अच्छा तीन तो कभी नहीं हो सकता, काटो, इसको जोड़ने की कोई जरूरत नहीं है। फिर अगर आप देखेंगे चौवन और बेरासी क्या आप नहीं जोड़ सकते, क्या डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, कितना हो जाएगा छियानवे हो जाएगा। फिर इसी तरह से आप देखेंगे छः चार दस, दस और अर्थात कितना हो जाएगा इकतालीस से छः। तो इस तरीके से डायरेक्ट आपको जोड़ लेना था, नहीं तो लिख के जोड़ेंगे तो वहाँ वहाँ भी आपको टाइम लग जाएगा चार पाँच सेकंड, तो इससे भी बचना है। चलिएगा आगे, अब इसको देखिएगा, क्या बोला गया है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 1780 में जोड़ने पर प्राप्त योग पूर्ण वर्ग हो। क्या जोड़ दें? जोड़िए। क्या है 1780? 1780 है, 1780 है। एक बार 46 जोड़िए फर्स्ट ऑप्शन, फिर एक बार जो है 1780 में आप जो है क्या जोड़ लीजिए, उनचास जोड़ लीजिए, फिर एक बार आप 69 जोड़ लीजिए, फिर एक बार आप 72 जोड़ लीजिए। देखिए जैसे आप देख रहे हैं कि दो आएगा लास्ट में, ये तो कभी नहीं हो सकता, इसको जोड़ने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि दो तो कभी नहीं होगा, इकाई यूनिट आपका दो आ जाएगा ना, इसीलिए उसको काट दिया। अब इसको जोड़ लीजिए आप, कितना हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, और आठ और छः कितना होता है, आठ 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 और छः होता है चौदह, होता है कि नहीं, तो फोर्टी नाइन हो जाएगा, एट और वन हो जाएगा, यही होगा। इसको चेक कर लीजिए, ये नाइन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, और ये आपका जो है एट और वन हो जाएगा, ये भी कट जाएगा क्योंकि नहीं होता है, ट्वेंटी नाइन होता है। इसमें देखिए छः हो जाएगा, आठ और चार बारह हो गया, आठ और ये कट जाएगा, क्यों, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स किसी के लास्ट में आता है क्या, नहीं आता है, इसलिए इसको भी हम लोग काट देंगे। अब आपके सामने दो ऑप्शन बच गया, अब दो ऑप्शन बच गया क्योंकि ट्वेंटी नाइन भी आता है तेईस के स्क्वायर में, फोर्टी नाइन भी आता है सात के स्क्वायर में। अब फिर दूसरा लॉजिक आप लगाइए, दूसरा लॉजिक आप लोग जानते हैं क्या है, दूसरा लॉजिक क्या है, तो दूसरा लॉजिक आपको बताएं कि आप सात से भाग दे के देखिए, सॉरी नौ से भाग दे के देखिए, नौ से अगर आप भाग देंगे तो नौ तो कट ही जाएगा, आठ और चार बारह है, कितना हो गया तेरह, तेरह को अगर आप सात से भाग देंगे तो सॉरी नौ से भाग देंगे तो कितना बचेगा आपका, चार शेषफल बचेगा, ये हो सकता है, है कि नहीं। देखिए नौ से अगर भाग देंगे तो कितना बचेगा, ये नौ तो कट जाएगा, आठ और चार बारह है, कितना होगा तेरह, नौ से भाग देंगे तो चार बचेगा, चार बच सकता है, शेषफल चार बच सकता है, ये हो सकता है। इसको चेक करिए, नौ तो कट गया, आठ और दो दस और एक कितना होगा ग्यारह, ग्यारह को अगर आप भाग देंगे नौ से तो दो शेषफल बचेगा, दो शेषफल नहीं बचना चाहिए, अर्थात ये भी नहीं होगा, तो कौन हो जाएगा आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। ऑप्शन थर्ड कौन है, ऑप्शन सी है, यही आप जाकर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए देखिए ये आपका जो है 2013 में पूछा था तो इसको भी ले लिए। क्या है, सबसे छोटी संख्या बताइए जिसे 2203, अब 2203 है, 2203 में हम लोग क्या जोड़ दें कि आपका वो पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो अब देखिए सिंपल है, अगर आप एक जोड़ेंगे तो कितना बन जाएगा लास्ट में, जीरो चार बन जाएगा, है कि नहीं। फिर तीन जोड़ेंगे तो जीरो छः बन जाएगा, फिर अगर आप छः जोड़ेंगे तो जीरो नौ बन जाएगा, और फिर आप आठ जोड़ेंगे तो आठ और तीन ग्यारह होता है, अर्थात ग्यारह बन जाएगा। लास्ट के दो डिजिट यही सब होंगे कोई, है कि नहीं। तो आप बोलेंगे कि सबसे पहले तो आप दो ऑप्शन यहाँ नज़र से हटा लीजिए कि ग्यारह किसी के लास्ट में नहीं आता है और जीरो छः भी नहीं आता है, ये भी हटा लीजिए, बच गया आपके सामने दो ऑप्शन।
है कि नहीं? तो दो ऑप्शन बच गए, ये कितना हो जाएगा? अगर आप पूरा लिखेंगे तो बाईस सौ चार और ये हो जाएगा बाईस सौ नौ हो जाएगा, यही होगा। अब चेक करिए, नौ से भाग करके देखिए शेषफल क्या आता है। अगर भाग देंगे तो इसमें क्या आ जाएगा, शेषफल नौ कट गया, चार आ गया, चार आ सकता है, ये हो सकता है। इसमें कितना हो जाएगा, चार और चार आठ, इसमें शेषफल आपका आठ आ गया तो ये नहीं हो सकता। कौन बच गया आपका, ऑप्शन सी बच गया, अर्थात ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। बस खत्म हो गया। समझ पाए, समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है तो एक बार आप लाइक जरूर करिएगा, और गारंटी है आपको अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आप देखेंगे तो आप एग्जाम में जो है Basic से बनाएंगे तो आपको टाइम लगेगा ही लगेगा। ये तो छोटा छोटा क्वेश्चन है, जैसे पीछे जो क्वेश्चन किया वो आपको जो है उसमें तो और ज़्यादा आपको समय लगेगा। जैसे ये देखिए, वह सबसे छोटी संख्या जिसे 2800 में घटाने पर प्राप्त पूर्ण वर्ग हो, पूर्ण वर्ग होगी, क्या है बताइए। अर्थात इसमें घटाना है, क्या घटा दें, क्या इसमें घटा दें, 2800 में क्या घटा दें कि वो आपका PERFECT SQUARE हो जाएगा, पूर्ण वर्ग हो जाएगा, बताइएगा। तो आप देखिए सिंपल है, 2800 में छियानवे घटाएंगे तो 2706 बचेगा, चार बचेगा। तिहत्तर घटा देंगे तो सत्ताईस सौ सत्ताईस बचेगा, है कि नहीं? देखिएगा ध्यान से, कहीं गलत ना करते। कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ इकतीस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, नौ घटाएंगे, नौ, नौ घटा रहे हैं तो सत्ताईस सौ इक्यानवे हो जाएगा, यही हो जाएगा। देखिए यही हो जाएगा। क्या आप बताइए इकतीस कभी भी हो सकता है क्या? कोई भी अगर संख्या पूर्ण वर्ग है, PERFECT SQUARE है, तो इकतीस कभी नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। इक्यानवे कभी नहीं हो सकता क्योंकि एक से चौबीस के अंदर नहीं आता। चेक कर लीजिए, सत्ताईस होता है क्या? तो बताएंगे सत्ताईस भी नहीं होता है। देखिए सत्ताईस होता है, नहीं होता है, ये भी कट गया। आपका कौन बचा, ये बचा, यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए? तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। ये आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है और इस टाइप का क्वेश्चन आप देखिएगा आपको एलसीएम एचसीएफ में भी पूछ लेता है और आपको स्क्वायर एंड क्यूब रूट में भी पूछता है। वही स्क्वायर एंड क्यूब रूट का ही ये क्वेश्चन है, सॉल्व करिएगा। क्या बोला है क्वेश्चन, एक बार पढ़िएगा ध्यान से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 2013 में आया है, आगे भी आएगा। सेना का एक सेनापति छत्तीस हजार पांच सौ बासठ सैनिकों को एक पूर्ण वर्ग, पूर्ण वर्ग PERFECT SQUARE तैयार करना चाहता है। इस तरह की व्यवस्था करने के बाद उसके कुछ सैनिक बच जाते हैं, बचे हुए सैनिक की संख्या क्या है? कहने का अर्थ यह है कि इसमें जो है आपको क्या घटाना है। क्वेश्चन आपका ये बन गया, समझ में आ गया कि इसमें इस संख्या में अड़तीस हजार पांच सौ बासठ में क्या घटा दें कि वो PERFECT SQUARE बन जाएगा। यही क्वेश्चन है, हम लोग अपना भाषा में कन्वर्ट कर लिए। तो आप देखिए क्या घटा दें इसमें, तो आप सबसे पहले घटाइए, क्या है, घटाइए। अगर आप डायरेक्ट घटा ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं घटा रहे हैं तो आप एक बार लिख लीजिए छत्तीस हजार पाँच सौ बासठ, यही है। अगर आप छत्तीस घटाते हैं तो छत्तीस घटाएंगे कितना बचेगा, छत्तीस घटाएंगे तो कितना बचेगा, आप बताएंगे यहाँ बचेगा छः और यहाँ बचेगा पाँच में तीन चला गया छब्बीस। ये तो नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि छब्बीस आ गया है। आगे आपको जो है घटा के लिखने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि लास्ट का दो डिजिट देख के ही हमको पता चल गया कि अगर आप छत्तीस घटाएंगे तो आपका कभी भी ये पूर्ण वर्ग नहीं बनेगा, क्योंकि पूर्ण वर्ग अगर बनता तो लास्ट में छब्बीस नहीं आता। ये कट गया। अब देखिए चेक करिए फिर पैंसठ को, अगर आप पैंसठ चेक करेंगे तो कितना हो जाएगा, डायरेक्ट घटा दे रहे हैं छत्तीस हजार बासठ तीन आपका चल जाएगा चार सौ संतानवे, यही होगा। घटा लीजिए, बासठ घट गया, तीन और घटाइए चार सौ, मतलब ठीक है, क्लियर है। संतानवे बताइए कहीं हो सकता है, नहीं हो सकता, ये भी आपका कट गया। फिर आप यहाँ घटाइए इक्यासी घटाइए, इक्यासी अगर आप घटाएंगे छत्तीस हजार, छत्तीस हजार पाँच सौ बासठ में अगर आप इक्यासी घटाएंगे तो इक्यासी अगर आप घटाएंगे कितना बचेगा, एक बचेगा यहाँ, और सोलह में आठ घटाएंगे इक्यासी बचेगा। अब इसको देखना इक्यासी आ रहा है, पूरा घटाइए, पूरा घटाइए, क्योंकि नौ से हम लोग भाग भी करके देखेंगे। आठ और छः कितना, क्या कर रहे हैं हम लोग, घटा रहे हैं ना, हाँ ठीक है। ये आपका आठ हो गया, चार हो गया, ये छः हो गया, ये तीन हो गया, ये आ गया। फिर आगे चेक करते हैं, इसमें दो ऑप्शन तो आपका ये और ये कट गया, ये ऑप्शन और ये ऑप्शन कट गया। अब इसको चेक करिए संतानवे, तो संतानवे अगर आप चेक करेंगे छत्तीस हजार पाँच सौ बासठ में अगर आप संतानवे देखेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पाँच हो जाएगा, यही होगा। बारह में सात घटाएंगे पाँच होगा, पंद्रह में नौ घटाएंगे तो कितना होगा, छः होगा, है कि नहीं। और जानते हैं कि पैंसठ किसी के भी लास्ट में नहीं आता है, एक सौ चौबीस के अंदर कहीं पैंसठ आता है, आप बताएंगे नहीं। ये भी कट गया, ये भी कट गया और ये भी कट गया, बचा यही, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। और आप देख रहे हैं कि इक्यासी है, लास्ट में इक्यासी आया तो एकदम होने का पूरा संभावना है। जब तीन ऑप्शन कट जाए तो पूरा संभावना हंड्रेड परसेंट संभावना में बदल जाता है। तो आपको जब तीन ऑप्शन अगर आप काट लें तो चौथा ऑप्शन आपको चेक करने की जरूरत नहीं, वही आप आंसर मारिए निकल जाइए, ठीक है, वही आपका हंड्रेड परसेंट सत्य होगा। तो चलिए आज के लिए बस हम लोग इतना ही रखते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग, लगा है तो आप जो है लाइक तो आपको बनता है करना, और आपको वीडियो भी शेयर जरूर करिएगा। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। आपका वीडियो आते ही रहेगा, वीडियो नहीं बना पा रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो कोशिश करेंगे कि डेली आपको एक वीडियो दें और आपको साथ सर तो दे ही रहे, ठीक है। और बहुत जल्द आपका रीजनिंग का भी क्लास स्टार्ट हो जाएगा, और आपका जो रीजनिंग का जो टाइम होगा वो सुबह नौ बजे से होगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.